हलो फ्रेंड्स, मैं संपदा कुलकरणी आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल टेक टॉक्स में मैं आज आपको क्यूँ डेटा स्ट्रक्चर का इंट्रोडक्शन देने वाली हो तो क्यूँ डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है? सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है तो डेटा स्ट्रक्चर के बारे में अगर आपको ज़्यादा इंफोमिशन चाहिए तो आप मेरे चैनल के इंट्रोडक्शन टू डेटा स्ट्रक्चर का वीडियो देख सकते हो आपके सुविधा के लिए मैं यहाँ पे उसका shortcut display कर रही हूँ तो start करते है Q क्या होता है Q जो होता है वो होता है non primitive and linear data structure non primitive इसका मतलब जो primitive नहीं है जो primitive की मदद से हम construct कर सकते है उसे हम बोलते है non primitive data structure तो Q data structure जो है वो हम with the help of primitive data structure construct कर सकते है और linear data structure क्या होता है जो की linearly grow होता है यह सारी चीज़े आपको introduction to data structures के वीडियो में मिल जाएगी अभी हम अगला point डेखते है कि Q जो होता है वो होता है basic data structure जिस पे हम दो operations perform कर सकते है पहला तो है insertion operation दूसरा जो है वो है deletion operation और यह जो operation हम perform करते है वो separate end पे हम perform करते है अगर आपको stack data structure पता है तो आपको इसका difference समझ में आएगा कि stack data structure जो होता है वो भी basic data structure होता है पर जिस पर हम सिर्फ जो operation perform करने वाले है insertion and deletion operation वो सिर्फ एक ही end पे perform करते है उस end को हम top of the stack बोलते है ज्यादा जानकारी के लिए आप मेरा introduction to stack data structure वाला वीडियो भी देख सकते हो उसका भी shortcut link में यहाँ पर provide कर रही हूँ तो I just want to say कि पहले आप introduction to data structure and stack data structure पढ़ लीजिए देख लीजिए और उसके बाद ये queue data structure को continue कीजिए तो फिलहाल में ये मानती हूँ कि आप लोगों को introduction to data structures पता है stack data structure पता है और अभी आप लोग queue data structure के बारे में जादा जानकरी जानना चाहते है तो ये जो मैंने अभी बोला कि insertion and deletion operation हम perform करते है वो जो है वो separate end पे perform करते है उस end को हम क्या बोलते है तो जिस end पे हम data insert करते है add करते है उस end को हम बोलते है rare end और जिस end का data हम delete करते है उस end को हम बोलते है front end यहाँ पे मैंने एक छोटा सा example दिया हुआ है यह Q है जिसमें यह महीला सबसे आगे खड़ी है तो यह हो गया हमारा front end और यह हो गया हमारा rare end क्यूंकि इस end से लोग इस Q में insert हो रहे है तो जो सबसे पहले आगे खड़ी हो गई है यह हो गया हमारा front end और वो सबसे पहले delete होने वाली है exit होने वाली ही ये वाली Q से अभी हम देखते हैं जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि सबसे आगे खड़ी है वो सबसे पहले delete होने वाली है इसे क्या बोलते है और इसको कैसे explain किया जाता है वो मैं आपको अभी बताने वाली हो तो यहां पे मैंने ऐसे लिखा हुआ है कि जो हम insert operation करते है वो करते हैं हम rare end पे जो हम delete operation करते हैं वो हम करते है front end पे तो obviously क्या होता है जो सबसे पहले insert होता है वो ही सबसे पहले delete होता है तो यह जो behavior है Q का? इस behavior को, इस property को हम बोलते है first in, first out property जो सबसे पहले in होता है, वही सबसे पहले out होता है तो इसको ही हम short में बोलते है FIFO structure तो Q जो होता है, वो FIFO structure होता है जिसमें जो data सबसे पहले in होता है, वही सबसे पहले out हो जाता है तो अब हम देखते हैं कि Q पे हम कौन-कौन से operations perform करते हैं तो Q पे जो operations perform करते हैं उसमें से सबसे पहला operation है वो है insertion operation और उसको ही हम बोलते है nQ operation जो कि हम rare end पे perform करते हैं सबसे पहले हमें ये चेक करना है कि हमारी Q में space available है या नहीं वो हम check करते हैं, its full operation के साथ, its full operation हमारा check करेगा कि जो हम insert operation perform करना चाहते हैं, वो insert operation perform करने के लिए हमारे space available है या नहीं, अगर space available है, तो वो insert operation perform करेगा, अगर space available नहीं है, इसका मतलब हमारा q full है, तो वो insert operation perform नहीं करेगा, अगर हमारा अगला operation है delete operation तो उसको ही हम बोलते है dq operation तो delete और dq operation perform करने से पहले हमें check करना है कि हमारी q empty है या नहीं अगर हमारी queue empty है, हमारी queue में कुछ भी data available नहीं है, तो हम delete operation perform नहीं कर सकते हैं. अगर हमारी queue में data available है, इसका मतलब हमारा queue empty नहीं है, तो ही हम delete operation perform कर सकते हैं. यह जो delete operation है वो कौनसी end पे perform होगा तो वो हो जाएगा front end पे और जो next वाल operation होता है वो होता है display operation display का ही मतलब होता है traversal जो कुछ data available है हमारी queue में उसको हम travels करना चाहते हैं तो उसको ही हम बोलते है display operation उसके लिए भी हमें सबसे पहले check करना है हमारा queue empty है या नहीं अगर हमारा queue empty है तो हम display operation perform नहीं करेंगे क्योंकि अगर हमारी queue में कुछ data available है ही नहीं तो हम क्या display करेंगे इसके लिए अगर हमारा queue empty है तो हम display operation perform नहीं करेंगे अभी मैं यहाँ पे repeatedly आपको बताने वाली हूँ बता रही हूँ कि जो हमारा Q है वो दो pointer के साथ work होगा दो end पे हमें operation perform करने हैं इसलिए हमें दो pointer लगेंगे तो जब हम insertion operation perform करने वाले है तो हम rare pointer यूज़ करेंगे जब हम delete operation perform करने वाले है तब हम front pointer के साथ operation perform करेंगे यहाँ पे मैंने in short example explain किया हुआ है जिस पे मैं insert operation आपको explain करने वाली हो यह हमारा Q हो गया जिस पे फिल हाल तीन elements available है जो की A, B and C A हमारा सबसे पहले Q में insert हुआ है इसलिए वो जाके बैट गया है front पे उसके बाद B और उसके बाद C तो अभी फिल हाल हमारा जो C element है वो हमारा rare end पे available है अभी मुझे insert operation perform करना है जो हमारा नया data है D data है वो हमें Q में insert करना है तो वो कौन से end पे insert होगा? obviously insertion operation जो है वो perform होगा rare end पे तो वो जो नया data अभी insert हो रहा है वो हो गया rare end पे तो जो हमारा rare pointer होगा वो update हो गया जो कि पहले C पे था अभी insert होने के बाद वो हो गया D पे वो set हो गया वो हमें बता रहा है कि अब जो latest element है inserted हमारी Q पे वो है D तो आप देख सकते हो कि insertion operation करने से पहले front का position जो था वो same position है insert operation perform करने के बाद और जो rare का position था insert operation करने से पहले वो था C element पे जो कि insert operation perform करने के बाद हो रहा है D element पे तो जो change हो रहा है वो हो रहा है rare end पे क्यूंकि हम यहाँ पे insert operation perform कर रहे हैं अभी मैं आपको delete operation explain करने वाली हूँ जिस पे हम यह वाला जो Q है अभी insert होने के बाद वही Q पे हम delete operation perform करेंगे तो फिल हाल हमारा जो element present है in the front of Q वो है A और जो हमारा element present है वो at the end of Q और rare end पे जो है वो element है D तो यह हो गया हमारा delete operation perform करने से पहले हमारी Q का status अभी delete operation जो हम perform करने वाले है और DQ operation जो हम perform करने वाले है वो DQ operation perform होगा front end पे जो हमारा front end है और जो data हमारा front end पे available है वो हम यहाँ पे delete करने वाले है तो हमारा element A जो है वो front end पे available है वो हम अभी delete करेंगे इसका मतलग वो A जो data है हमारा वो हम Q से बाहर निकालेंगे, exit करेंगे तो वो DQ operation perform करने के बाद जो हमारा है वो front variable, front pointer हमारा update हो जाएगा तो वो आ जाएगा हमारी next element पे, जो next element हमारा है वो है element B तो अभी मेरा front pointer जो है वो B को point करेगा और अब आप देख सकते हो यहाँ पे rare pointer पे, rare variable पे कुछ भी changes नहीं है क्योंकि हम जो delete operation perform करने वाले हैं वो perform होता है at the front end of a queue और जो insert operation perform करते हैं वो at the rare end of a queue तो यहाँ पे आप देख सकते हो जब हम insert operation perform करते हैं तो जो changes होते हैं वो होते हैं rare end पे और जो हम delete operation perform करते हैं वो सारे changes होते हैं front end पे इस video में मैंने ये एक छोटा सा और simple example लेके आप लोगों को explain करने की कोशिश की है कि insert operation में क्या होता है और delete operation में क्या होता है detail में यही दोनों operation में मेरे अगले वीडियो में explain करने वाली हूँ तो फिलहाल में ये वीडियो में ये चीजे सारे short में बताई हुई है for detail मेरे channel के साथ आप tune रहे जिसकी जानकारी आपको ringing bell देखता रहेगा तो thank you friends मेरा वीडियो देखने के लिए जानने के लिए पढ़ने के लिए अगर आपको मेरा वीडियो useful लगता है तो comment देना ना भूलिए अगर मेरे वीडियो के contents और वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइब करना ना भूलिए, मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और ये मेरा चानल टेक टॉक्स आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिए आप bell ringing रखिए क्योंकि ringing bell आपको मेरी चैनल के नए वीडियो के नोटिफिकेशन देता रहेगा मैं यहाँ पे आपको कुछ और वीडियो की link प्रोवाइड कर रहे हूँ जिससे आपको मेरे चैनल के वीडियो का shortcut मिलता रहेगा So, thank you friends for listening my video So, thank you